माता लक्ष्मी जी, आपका हमारे घर में स्वागत है। नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे उस पवित्र पौधे की जिसे सिर्फ पौधा नहीं बल्कि एक अलौकिक शक्ति माना जाता है, तुलसी। तुलसी एक ऐसा पौधा जो हमारे घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार करता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि तुलसी केवल हरी पत्तियों का पौधा नहीं बल्कि मां लक्ष्मी का ही स्वरूप है। पुराणों में तुलसी के महत्व का वर्णन किया गया है। कहा गया है कि जिस घर में तुलसी का पौधा होता है वहां स्वयं मां लक्ष्मी निवास करती हैं। इसीलिए तुलसी का पौधा हर हिंदू परिवार के आंगन में मिलता है, क्योंकि यह न केवल घर की शोभा बढ़ाता है बल्कि इसे परिवार की खुशहाली और समृद्धि का प्रतीक भी माना जाता है। तुलसी का पौधा अपने आप में एक सुरक्षा कवच है। जिस घर में यह पवित्र पौधा होता है वहां बुरी शक्तियां प्रवेश नहीं कर पाती, नकारात्मक ऊर्जा दूर रहती है और परिवार में सुख शांति बनी रहती है। तुलसी अपने हरे भरे स्वरूप से घर के माहौल को पवित्र बनाती है और वहां रहने वालों को सकारात्मक ऊर्जा देती है। इसलिए कहा गया है कि तुलसी केवल एक पौधा नहीं बल्कि जीवन के हर सुख का कारण है। मां लक्ष्मी का आशीर्वाद पाना हो, घर में समृद्धि लानी हो या नकारात्मक ऊर्जा से बचना हो, तुलसी हमारे लिए वह वरदान है जिसे हमें पूरी श्रद्धा और सम्मान के साथ अपने घर में स्थान देना चाहिए। तो अगर आपके घर में तुलसी का पौधा है तो उसकी देखभाल करें, उसे नियमित रूप से जल चढ़ाएं और हर शाम दीपक जलाकर मां तुलसी का आशीर्वाद प्राप्त करें। याद रखें, तुलसी केवल एक पौधा नहीं है, यह मां लक्ष्मी की साक्षात कृपा है। दोस्तों, सबसे पहला संकेत जो तुलसी का पौधा हमें देता है वह है इसका अचानक से सूखना। शास्त्रों में कहा गया है कि यदि तुलसी का पौधा बिना किसी कारण के सूख जाए तो यह एक गंभीर संकेत है। तुलसी का पौधा सूखने का मतलब है कि परिवार में आर्थिक कठिनाई आ सकती है या फिर कोई बड़ी विपदा आने वाली है। ऐसा माना जाता है कि तुलसी मां अपने प्रियजनों को आगाह करती हैं ताकि वे संभल सकें। अगर तुलसी का पौधा सूख जाए तो इसे हल्के में न लें। यह संकेत है कि घर में धन संबंधी कठिनाई आ सकती है या परिवार के सदस्यों को व्यापार या नौकरी में समस्याएं हो सकती हैं। ऐसे में जरूरी है कि परिवार के सदस्य अपने कर्मों पर ध्यान दें और मां लक्ष्मी से आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए नियमित रूप से tulsi ki puja करें। अगर तुलसी का पौधा सूखने लगे तो तुरंत उसे बदलकर नए पौधे को स्थापित करें और उसकी देखभाल करें। तुलसी के हरे भरे पत्तों का अचानक गिरना भी एक संकेत है। अगर तुलसी के हरे और स्वस्थ पत्ते बिना किसी कारण के गिरने लगें तो इसे बहुत ही अशुभ माना गया है। शास्त्रों के अनुसार ऐसा तब होता है जब मां लक्ष्मी घर से नाराज होकर प्रस्थान कर रही होती हैं।
मां लक्ष्मी का नाराज होना संकेत करता है कि घर में कुछ ऐसा हो रहा है जो देवी को पसंद नहीं है। यह संकेत है कि घर के सदस्यों में आपसी मतभेद, अनुचित व्यवहार या घर में किसी प्रकार की अशुद्धता हो रही है। शराब, मांस का सेवन या स्त्रियों के प्रति अनुचित व्यवहार ऐसे कार्य हैं जो मां लक्ष्मी को अप्रिय हैं। यदि आपके घर में तुलसी के हरे पत्ते गिरने लगें तो घर के माहौल को पवित्र रखें और नियमित पूजा अर्चना करें। तुलसी के पौधे के आसपास नए पौधों का उगना एक बहुत ही शुभ संकेत माना गया है। शास्त्रों के अनुसार यह संकेत देता है कि घर में खुशहाली आने वाली है। यह संकेत है कि मां लक्ष्मी आपके घर में पूरी तरह से प्रसन्न है और आपके परिवार को विभिन्न मार्गों से समृद्धि प्राप्त होगी। जब भी तुलसी के आसपास अन्य पौधे अपने आप उगाएं तो इसे मां लक्ष्मी की कृपा माने। यह परिवार में सुख और शांति का प्रतीक है। अगर आपके घर में तुलसी का पौधा अपने आप ही उग जाए तो समझिए कि मां लक्ष्मी ने स्वयं आपके घर में प्रवेश किया है और घर में समृद्धि और शांति का आशीर्वाद दिया है। तुलसी के गमले में चींटियों का आना भी शुभ माना गया है। चींटियां धन और समृद्धि का प्रतीक मानी जाती हैं। ऐसा कहा जाता है कि तुलसी के पास चींटियां आने का मतलब है कि परिवार में धन का आगमन होने वाला है। हालांकि तुलसी के पौधे पर अन्य प्रकार के कीड़े मकोड़े अशुभ माने जाते हैं। अगर तुलसी पर मकड़ी के जाले लग जाएं तो इसे अशुभ माना जाता है। मकड़ी का जाला धन के नाश का सूचक है। इसे तुरंत हटाएं और तुलसी को पवित्र जल से धोकर साफ करें। तुलसी का पौधा यदि सदा हरा भरा और सुंदर दिखाई दे तो यह परिवार के पवित्र और सुखद वातावरण का प्रतीक है। ऐसा माना गया है कि जिस घर में तुलसी का पौधा हरा भरा रहता है वहां सुख और समृद्धि बनी रहती है। तुलसी का पौधा जितना अधिक हरा भरा होगा उस घर के लोग उतने ही सुखी और समृद्ध रहेंगे। यह संकेत है कि उस घर में सकारात्मक ऊर्जा का वास है और मां लक्ष्मी की कृपा वहां पर बरकरार है। ऐसे घर में तुलसी के पौधे की नित्य पूजा अर्चना करनी चाहिए ताकि यह सदैव हरा भरा रहे और मां लक्ष्मी का आशीर्वाद हमेशा बना रहे। तुलसी का पौधा न केवल एक साधारण पौधा है, बल्कि यह एक दैवीय शक्ति है जो हमारे जीवन में कई संकेत देती है। यदि हम इन संकेतों को समझें और अपने आचरण में सुधार लाएं तो मां लक्ष्मी का आशीर्वाद सदैव हमारे साथ रहेगा। तो दोस्तों, यदि आपके घर में भी तुलसी का पौधा है तो उसकी देखभाल करना न भूलें। उसे नियमित रूप से जल अर्पित करें, दीपक जलाएं और मां लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त करें। याद रखें, तुलसी के इन संकेतों को समझकर हम अपने जीवन में सुख, शांति और समृद्धि को प्राप्त कर सकते हैं। हमारे धर्म ग्रंथों में कुछ परंपराएं बनाई गई हैं जो समाज के हर व्यक्ति को सही मार्गदर्शन देती हैं।
मासिक धर्म के समय महिलाओं के लिए विशेष सावधानियां रखी गई हैं। इसका एक मुख्य कारण यह है कि इस समय महिलाओं के शरीर में शारीरिक और मानसिक बदलाव होते हैं। इसे अशुद्धता नहीं, बल्कि एक शारीरिक प्रक्रिया के रूप में देखा जाता है। लेकिन फिर भी इस दौरान महिलाओं को तुलसी के पास जाने से क्यों मना किया गया है? यह मान्यता है कि मासिक धर्म के समय महिलाएं तुलसी के पास न जाएं, क्योंकि इस अवस्था में तुलसी पूजा करना और तुलसी के संपर्क में आना अनावश्यक ऊर्जा खींच सकता है। ऐसा कहा गया है कि यह समय महिलाओं के लिए विश्राम और आत्मसंयम का होता है। यह धार्मिक परंपराओं के अनुसार एक पवित्रता का प्रतीक है। महिलाओं को इस दौरान खुद पर ध्यान केंद्रित करने और अपनी ऊर्जा को संतुलित करने की आवश्यकता होती है। इसलिए तुलसी के पास न जाकर वे एक प्रकार से अपनी शक्ति को बनाए रखती हैं। दूसरा समूह उन महिलाओं का है जिनका विवाह अधूरा है। इसका अर्थ है कि जिन महिलाओं ने विवाह के सभी धार्मिक संस्कार नहीं किए हैं, जैसे कि सात फेरे या जो कोर्ट मैरिज या बिना सामाजिक मान्यता के संबंध में रह रही हैं, उनके लिए तुलसी के पास जाना वर्जित माना गया है। हमारे शास्त्रों के अनुसार विवाह केवल एक सामाजिक रिश्ता नहीं है, बल्कि एक पवित्र संस्कार है। इसे एक आध्यात्मिक बंधन के रूप में माना गया है, जिसमें पति पत्नी का संबंध भगवान के सामने स्थापित किया जाता है। यह संस्कार देवी देवताओं की कृपा से बंधन को अटूट और पवित्र बनाता है। कोर्ट मैरिज या केवल एक साथ रहना इस आध्यात्मिक संस्कार को पूरा नहीं करता है। इसे एक अधूरी स्थिति माना जाता है और ऐसी स्थिति में महिलाएं तुलसी के पास जाने से बचती है। धार्मिक मान्यताओं में यह निर्देश इसलिए दिए गए हैं ताकि तुलसी के पवित्र स्थान पर उस ऊर्जा का संरक्षण किया जा सके जो पूरी तरह पवित्र और सकारात्मक वातावरण के साथ जुड़ी होती है। अधूरी शादी वाली महिलाओं का तुलसी पूजा से दूर रहना इस बात का संकेत है कि वे अपनी स्थिति को स्वीकार कर अपने जीवन में पवित्रता लाने की दिशा में प्रयास करें। अब हम बात करेंगे तीसरी परिस्थिति की। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार ऐसी महिलाएं जिनके मन में अपने पति के प्रति प्रेम और सम्मान न हो और जो दूसरों के प्रति आकर्षित हों, उन्हें तुलसी के पास नहीं जाना चाहिए। इसे घोर पाप माना गया है और ऐसा कहा गया है कि ऐसी महिलाएं मां तुलसी को क्रोधित कर सकती हैं। तुलसी का पौधा हमारे लिए केवल एक साधारण पौधा नहीं है, बल्कि इसे मां लक्ष्मी और मां तुलसी का आशीर्वाद माना गया है। यह पवित्रता और आस्था का प्रतीक है। एक स्त्री के मन में जब पति के प्रति सम्मान और स्नेह न हो और उसके विचार किसी अन्य व्यक्ति की ओर आकर्षित हों, तो यह उसके आध्यात्मिक विकास में बाधा उत्पन्न करता है। ऐसी मान्यता है कि मां तुलसी उन महिलाओं पर प्रसन्न होती हैं जिनके मन में अपने पति के प्रति प्रेम, आदर और समर्पण हो। यह भाव एक महिला को उसके कर्तव्यों के प्रति जागरूक करता है और उसे आध्यात्मिक उन्नति की ओर ले जाता है। जब पति के प्रति विश्वास की कमी होती है तो महिला का मन अशुद्ध माना जाता है और इसलिए उसे तुलसी के पास जाने से बचने की सलाह दी जाती है। हमारे धर्म ग्रंथों में बताया गया है कि तुलसी का पौधा भगवान विष्णु का प्रिय है और इसमें मां लक्ष्मी का वास माना गया है। तुलसी का स्थान हमारे घर में शुद्धता और आध्यात्मिकता का प्रतीक है। यह कहा गया है कि जो लोग सच्चे मन से इसका ध्यान रखते हैं, उनकी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। इस पवित्रता को बनाए रखने के लिए हमें अपने विचार, आचरण और मन को भी पवित्र रखना होता है। इसीलिए जब मन में नकारात्मकता होती है तब हम तुलसी के पास नहीं जाते। तो दोस्तों, यह था तुलसी पूजा से जुड़े कुछ धार्मिक नियमों का सार। अगर आप भी तुलसी का पौधा घर में रखते हैं तो इन नियमों का पालन अवश्य करें। याद रखें, तुलसी के पास जाने का अर्थ है मां लक्ष्मी और मां तुलसी से आशीर्वाद प्राप्त करना। लेकिन इस आशीर्वाद के लिए हमें अपनी आस्था, विचार और आचरण में पवित्रता लानी होगी। तुलसी का पौधा भारतीय परंपरा में सिर्फ एक पौधा नहीं है, बल्कि इसे पवित्रता, शुद्धता और आध्यात्मिकता का प्रतीक माना गया है। यह माना जाता है कि जहां तुलसी होती है वहां मां लक्ष्मी का निवास होता है। यह पौधा अपने आप में देवी लक्ष्मी का प्रतीक है और घर में उसकी उपस्थिति सौभाग्य और समृद्धि लाती है। tulsi ki puja करने से नकारात्मक शक्तियों का प्रभाव कम होता है और घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। यह पौधा हमारे वातावरण को पवित्र बनाए रखता है और भगवान विष्णु तथा मां लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त करने में सहायक होता है। तुलसी माता की कृपा पाने के लिए उसकी नियमित पूजा, दीपक जलाना और जल अर्पित करना आवश्यक है। शास्त्रों के अनुसार तुलसी का पौधा एक ऐसा माध्यम है जो हमारे मन को शुद्ध करता है और हमारे घर के वातावरण को सकारात्मक बनाता है। tulsi ko jal अर्पित करना और शाम के समय दीपक जलाना उसकी सेवा का प्रतीक है। यह एक ऐसा नियम है जो हमें अनुशासन और आस्था की शक्ति सिखाता है। जब हम tulsi ko jal अर्पित करते हैं तो हम न केवल उसकी सेवा करते हैं, बल्कि इस प्रक्रिया में हम खुद को भी उस पवित्र ऊर्जा से जोड़ते हैं। नियमित पूजा से हम मां लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त करते हैं और हमारे जीवन में सुख, समृद्धि और शांति का संचार होता है। अब सवाल यह है कि यदि किसी घर में तुलसी का पौधा हो लेकिन उसकी नियमित सेवा न की जा सके तो इसका क्या प्रभाव होता है। यह महत्वपूर्ण है कि तुलसी का पौधा लगाने का अर्थ है उसकी पूजा और सेवा का व्रत लेना। अगर हम इसका पालन नहीं कर सकते तो यह हमारे और हमारे परिवार के लिए अशुभ हो सकता है।
तुलसी माता का पौधा अगर नियमित सेवा और पूजा के अभाव में उपेक्षित रह जाए तो यह देवी लक्ष्मी का अनादर माना जाता है। ऐसा कहा गया है कि ऐसे घर में समृद्धि और शांति का वास नहीं होता।